आज पुल्डी चितनी गोंगुरा चितनी बनाएंगे गोंगुरा चितनी बनाने के लिए गोंगुरा साग को लिया है ये आंद्रा स्टेल का है आंद्रा में ही ज़्यादा इसका पत्ता मिलता है देखिए ये पत्ता ऐसा होता है ये पत्ता मैंने लिया है धोके पोचके इसके लिए जो भी सामगरी चाहिए ऑईल, राई, जीरा, नम्मक, हिंग, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी, अभी इसको बनाने का विदी देखेंगे अभी ग्यास पर कड़ाई रखें उसमें ऑईल डाल रही हूँ इसमें ऑईल थोड़ा ज्यादा पड़ता है ऑईल गरम होने के बाद सरसू, राई, हिंग, जीरा, अभी इस साग को थोड़ा थोड़ा करके इसी में डालके गुमाते गुमाते डालेंगे, देखिए डालते ही उसका कलर कितना अच्छा चेंज हो रहा है, हल्दी, ऐसा घुमाते घुमाते इसको डालते रहेंगे, इसी में ही ये चेटनी जैसा पक जाता है, ये चापाती के लिए ट्रावल के लिए बहुत अच्छा होता है, इसको खटा पालक कहते हैं, ये खटा रहता है, इसलिए हमको खटाई डालने की जरूरत नहीं है, देखिए, थोड़ा थोड़ा ऐसा डालके मिक्स करते रहेंगे, जो पहले डाला, वो कितना अच्छा कलर चेंज हो गया है, देखिए, घुमाते घुमाते इसका रंग कितना अच्छा बदल रहा है, इसी में ये पक जाएगा, नमक डाल रहे हूँ, लाल मिर्ची पाउडर, इसको अच्छी दर से घुमाएंगे, बीडियम आच्छ रख करके इसको बनाना है, ये बाहर रखने से आट दिन भी रख सकते हैं, फ्रिज में रखने से एक मैना भी रख सकते हैं, देखे, रेड़ी,